कम्युनिटी, हर जाति से कम्युनिटी ये आवाज government of India को एक मैसेज भेज रहा है कि हमारा सोल्यूशन निकालिए, हमने बहुत दिन तक वेट किया है, आप हमारा सोल्यूशन निकालिए। ये मैसेज सिर्फ पॉलिटिशियन देने से नहीं होगा, बुरुई को देना पड़ेगा, यूथ को देना पड़ेगा, जो स्टूडेंट्स है उनको देना पड़ेगा, जो काम करते हैं उनको देना पड़ेगा, सोसाइटी को देना पड़ेगा, दोफा को देना पड़ेगा। क्योंकि दोफा जब सीरियस हो जाएगा तो गवर्नमेंट को भी आपका वोट चाहिए, गवर्नमेंट को भी आपका सपोर्ट चाहिए, गवर्नमेंट को आपका बात मानना पड़ेगा। ये सिर्फ एक पॉलिटिकल फाइट नहीं है, ये हमारा survival and existence का फाइट है। This is not just a fight for some politics. This is a fight for a survival and existence, for a better future. एक अच्छा कल के लिए आज हमें एक होना पड़ेगा। अगर हम अपने बच्चे को एक अच्छा भविष्य देना चाहते हैं तो आज हमें एक होना पड़ेगा। मैं अपने मोथा के लीडर्स को एक बात बोलना चाहता हूं। आप लोग एमएलए हो सकते हैं, एमडीसी हो सकते हैं, ईएम, सीएम सब हो सकते हैं। आपको अपने गांव में, अपने एरिया में आपके वर्कर, वॉरियर के संग बैठकर आज ही रात से, कल जाने से नहीं होगा, आज ही जाना पड़ेगा। एक रात वहां में होल्ड कीजिए, अपने लोगों के संग बैठिए, आज ही रात से प्रिपरेशन कीजिए और कल मैं आपको ग्राउंड में देखना चाहता हूं। और ग्राउंड छोड़कर इधर उधर नहीं जाना है। हमारे लोगों को जहां में हम लोग ने पॉइंट्स डिसाइड किया है वहीं में बैठकर अपना मैसेज भेजना होगा। डरने से कुछ नहीं मिलेगा, लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि हम लोग वायलेंस करेंगे। फायर ब्रिगेड हो, एम्बुलेंस हो, मिल्क डिलीवरी हो, न्यूज़पेपर वाले हो, मीडिया हो, जो एसेंशियल इमरजेंसी डॉक्टर्स हो, किसी का शादी हो रहा हो, उनको जाने दीजिए, क्योंकि वायलेंस मैसेज नहीं है, थानसा मैसेज है। अगर हमें सत्याग्रह करना है, महात्मा गांधी ने भी सत्याग्रह किया, पूरा अंग्रेज को मानना पड़ा कि उनसे गलती हुआ, इसके लिए वो देश छोड़कर गए। आज अगर हमें अपना मैसेज क्लियर करना है तो हमें एक होना पड़ेगा।
ये जो हमारा मूवमेंट है, मैं यूथ को एक मैसेज भेजना चाहता हूं। Youth, you are the future. We are fighting for you. जिनका टाइम जाना था वो आज सिर्फ बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। उनका टाइम गया है, उन्होंने अपने टाइम में कुछ नहीं किया। एक पार्टी से दूसरे पार्टी, दूसरे पार्टी से तीसरे पार्टी। यूथ, आपके बारे में बात कर रहा हूं। मैं तिपरा मोथा में यूथ को इंक्लूड करके अब अधिकार दूंगा। कल मेरा वाईटीएफ प्रेसिडेंट के संग बात हुआ है और मैं चाहता हूं कि यूथ मुझे एनर्जी दे। मुझे जो आज ताकत मिलता है ना, पॉलिटिक्स से नहीं मिलता, पॉलिटिशियन से नहीं मिलता। जब एक तिपरासा आकर मेरे संग फोटो खींचता है, मेरा गला मिलता है, मुझे हग करता है, मुझे बोलता है, "महाराजा, we love you," मैं भी बोलता हूं, "I love you." मैं, मुझे एनर्जी वहां से आता है आपके लिए फाइट करने के लिए। और यूथ, आप जमीन में रहिए, नो वायलेंस। हमें वायलेंस नहीं करना है, कोई भी कम्युनिटी को टारगेट नहीं करना है, कोई भी दुकानदार को टारगेट नहीं करना है, लेकिन हमें एक होकर अपना ताकत दिखाना है। ताकत, असली ताकत वो होता है जब कोई कमजोर को ना मारो। असली ताकत वो होता है जब कोई गरीब को निशाना नहीं करो। असली ताकत वो होता है जब किसी के धर्म में देखकर आप उसको अटैक नहीं करो। ताकत ये होता है जब हम एक होते हैं, थानसा होता है, यूनिटी होता है। ताकत दिखाना है तो एकता में दिखाओ, किसी को मार के पीट के नहीं, वायलेंस नहीं होगा। कोई चुआक नहीं पिएगा, कोई नशा नहीं करेगा। डिसिप्लिन होकर आप अपना आंदोलन को दुनिया को दिखाइए। मैं मीडिया को रखूंगा। ये स्ट्राइक अगर सक्सेसफुल हुआ, ये पूरा इंडिया को दिखाना है हमको, पूरा इंडिया को मैसेज दिखाना है कि एक छोटा सा जनजाति कम्युनिटी त्रिपुरा से एक मैसेज दिल्ली को भेज सकता है शांति से, बिना वायलेंस का। हमको मणिपुर नहीं चाहिए। We don't want a repeat of Manipur. उसमें किसी का फायदा नहीं है, आम आदमी सफर करेगा। आप लोग यूथ स्ट्रांग होकर रहिए अपने मैदान में। Don't leave your ground, this is your field. और फ्यूचर तिपरा मोथा में यूथ का है, यूथ ही का है।
और बुरुई को मैं बोलना चाहता हूं, आप लोग हैं तो हम हैं। बुरुई नहीं होगा, मां नहीं होगा, बहन नहीं होगा, परिवार नहीं होगा, सोसाइटी नहीं होगा, तो हम लोग कहीं भी नहीं। आप लोग हमें बैक कीजिए। मैंने हर लीडर को दायित्व दिया है, लेकिन सिर्फ लीडर से नहीं होगा, हमें आपका प्यार, आपका सपोर्ट चाहिए। कॉमन तिपरासा का, जिसको पॉलिटिक्स में कोई शौक नहीं है, जो सिर्फ चाहता है कि हमारा कंडीशन अच्छा हो, हमारा भविष्य अच्छा हो, हमें अपने ही राज्य में एक ऐसा दर्जा दिया जाए जहां में हम लोग का कल अच्छा हो। त्रिपुरा में बहुत अन्याय हुआ है, मैं किसी के खिलाफ बात नहीं करता हूं, लेकिन त्रिपुरा में अन्याय हुआ है। जिस स्टेट ने लाख लाख लोगों को बांग्लादेश से जगह दिया।